हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल? मैं नवीन मुंजाल। भाई साहब बहुत दिनों, मतलब तीन चार दिन हो गए हैं भाई साहब, बच्चे कह रहे हैं सर आप कहाँ हो, कहाँ गायब हो गए, आपने बताया ही नहीं DTU LEET का फॉर्म कब आ रहा है, आपने बताया ही नहीं कि एनएसयूटी में LATERAL ENTRY इस बार होगा कि नहीं होगा। अरे भाई आपका बड़ा भाई हूं, आपको बताए बिना रहूंगा नहीं, दो मिनट लूंगा। नीचे देख लो नौ बज के तेईस मिनट हुआ, नौ बज के पच्चीस मिनट पे अपना बात जो है वो खत्म कर देंगे। DTU LEET इतनी लेट क्यों हो रहा है, उसके एप्लीकेशन फॉर्म क्यों नहीं आ रहे हैं, इसके ऊपर अपन चर्चा करने वाले हैं। आपको मैं बैकग्राउंड बता देता हूं। दो हज़ार पंद्रह से डीटीयू में LATERAL ENTRY फुल टाइम शुरू हुआ था, उससे पहले पार्ट टाइम रहता था। पार्ट टाइम में आपका वर्क एक्सपीरियंस मांगते थे, लेकिन सत्रह अठारह में थोड़ा सा चेंज हुआ था, इन्होंने रेगुलर वाले बच्चों को भी पार्ट टाइम में एडमिशन देना शुरू कर दिया था, उसको इन्होंने फुल टाइम कह दिया था, बीटेक, बीटेक इवनिंग प्रोग्राम बोल दिया था। फिर उसमें कोर्ट केस हुआ, उसके बाद उसको बीटेक इवनिंग कह दिया गया, दोबारा से बीटेक कंटिन्यू प्रोग्राम बोल दिया गया। यहाँ आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे अगर मैं एडमिशन में जाऊं तो यहाँ पे बीटेक LATERAL ENTRY अलग है जो कि तीन साल का है, बीटेक अंडर कंटिन्यू एजुकेशन ये वर्किंग प्रोफेशनल के लिए ये चार साल का है। इसमें इस कोर्ट केस के बाद दो हज़ार उन्नीस में चेंज कर दी गई। दो हज़ार अठारह वाले बच्चे, दो हज़ार उन्नीस वाले बच्चे प्लेसमेंट में बैठ सकते हैं, लेकिन उन्नीस के बाद बीस वाले बच्चे, इक्कीस वाले बच्चे प्लेसमेंट में शायद नहीं बैठ सकते, उनका प्रोस्पेक्टस बिल्कुल अलग निकलता है। वो ऑलरेडी वर्किंग प्रोफेशनल होने चाहिए, उनको एनओसी देनी पड़ती है अपने कंपनी के यहां से। तो अपन बात ये नहीं कर रहे हैं, अपन बात ये कर रहे हैं इसके बारे में अगर आपको चर्चा करनी होगी तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना, sir BTech under continuous education के बारे में चर्चा करिए, डेफिनेटली करेंगे आके। अभी अपन चर्चा का विषय बीटेक LATERAL ENTRY का एग्जाम कब होगा सर, इसके फॉर्म कब निकलेंगे सर। अरे बेटे बीटेक LATERAL ENTRY जो तीन साल का है ये कैसे लिया जाता था, इसमें फर्स्ट ईयर में मैंने डीटीयू में एडमिशन लिया, उसके बाद मैंने सेकंड ईयर में भी सेमेस्टर के एग्जाम दिए, लेकिन मेरे को आईआईटी का कीड़ा था, मैंने एडमिशन डीटीयू में लिया, लेकिन मैंने आईआईटी की तैयारी साथ साथ करता रहा और मेरा सिलेक्शन आईआईटी में हो गया। जब मेरा सिलेक्शन आईआईटी में हो गया तो मैं आईआईटी में चला जाऊंगा, वो सीट खाली रहेगी। वो सीट खाली रही है, सपोज करो वो सीट जो वेकेंट हुई है वो कंप्यूटर ब्रांच की हुई है, सपोज करने के लिए बोल रहा हूं, या सिविल ब्रांच की हुई है, तो वो सीट जो वेकेंट हुई है ऐसे करके दस सीटें हों, पंद्रह हो, बीस हो, पच्चीस हो, या कोई बच्चा छोड़ के चला गया बीच में कैसे भी, तो वो जो सीट वेकेंट हुई है वो सीट खाली नहीं रहती थी, क्योंकि फीस बहुत ज्यादा हो चुकी है डीटीयू की। पहले पहले खाली रह जाती थी क्योंकि फीस नहीं थी, अब तो फीस बहुत ज्यादा हो गई है, फीस ज्यादा होगी तो खाली कैसे छोड़ देंगे, तीन साल तक वो फीस खत्म हो जाएगी ना भाई। तो अब क्या होगा, अब क्या हो रहा था पिछले चार पांच साल से, वो जो खाली रही हुई सीटें थी वो ये लोग इंटरनल स्लाइडिंग कर देते थे कि जो नीचे की ब्रांच है, जैसे Engineering फिजिक्स नी, ब्रांच नीचे ऊपर कुछ नहीं होता बेटे, सारी ब्रांचें मेरी नज़र में अगर कोई पढ़ने वाला बच्चा है तो वहां से वो पूरा का पूरा सोना हीरा निकाल सकता है अपनी ब्रांच से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। कोई ब्रांच बुरी अच्छी नहीं होती, हमारी खुद की लगन के ऊपर डिपेंड करता है कि हम अब किस लगन से अब पढ़ाई कर रहे हैं, वहां से वो चीज निकाल सकते हैं, ठीक है। Engineering फिजिक्स वाले बच्चों ने DTU से बहुत कुछ निकाल रखा है, बायोटेक्नोलॉजी वाले बच्चों ने बहुत कुछ निकाल रखा है। ये हमने ऊपर जाके आई बटन पे देख लेना, DTU के ऊपर कंप्लीट चर्चा कर रखा है हमने। ये देखो आपको दिख रहा होगा एनुअल फीस के ऊपर, एनुअल फीस के ऊपर भी चर्चा कर रखा है कि कितनी फीस जो है वो बढ़ गई है 2021-22 में। ये अभी ये पहली बार होगा जब बच्चों का रिवाइज किया गया है। ये फीस कैसे बढ़ गई है आपको दिख रहा होगा। Bachelor in technology lateral entry की जो फीस है, LE TERAL ENTRY की जो फीस है ये आपको दिख रही होगी दोस्तों। ये जो सेकंड ईयर में जब आप एडमिशन लोगे तो दो लाख छह हजार रुपए, जब आप थर्ड ईयर में एडमिशन लोगे तो दो लाख उन्नीस हजार रुपए, जब आप फाइनल ईयर में एडमिशन लोगे तो दो लाख उनतीस हजार रुपए। इस तरह से ये फीस जो है वो बढ़ी है, है ना। ये फीस एक लाख सत्तर हजार से बढ़ के सीधा दो लाख में चली गई है। ये 2021-22 में फीस रिवाइज हुई है। इसके ऊपर हम चर्चा बहुत ही आ, मतलब डीप में कर चुके हैं। आप जाके मेरी रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को देखो। और आप सबसे मैं बार बार बोलता हूं कि भाई LEET का एक सिंगल एग्जाम होना चाहिए, इस बात के ऊपर चर्चा करता हूं, इसको जरूर देखो आप लोग, ठीक है। अगर मैं यहां पर आपको ये तो फीस के बारे में बता रहा था, फीस से सीधा वहां पे चलता हूं मैं कि एग्जाम लेट क्यों हो रहा है। तो मैं कह रहा था कि जिस तरीके से आ, अब आप लोग हो गए, अरे सर आपने तो स्टार्टिंग में दो मिनट बोला था, पांच मिनट हो गए, बस खत्म होने वाली बात मेरी भाई, मेरी बात खत्म होने वाली है दोस्तों। DTU LEET totally second year का जो LE TERAL ENTRY है वो टोटली डिपेंड करता है फर्स्ट ईयर पे। DTU में फर्स्ट ईयर जो स्टार्ट हुआ था वो नवंबर, दिसंबर और इवन जनवरी तक एडमिशन प्रोसेस चला था। और वो जनवरी में अगर स्टार्ट होगा तो यानी इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब यह है कि वो जनवरी में स्टार्ट होके मार्च तक गया, मार्च अप्रैल तक गया होगा, है ना, या मई तक भी हो सकता है। यानी उनका सेकंड सेमेस्टर अब जस्ट शुरू हुआ है, एक दो महीना हुआ है, अब उनको एक दो महीना और लगेगा उनको फिनिश करने में। फिनिश करेंगे उसके बाद उसके बाद वेकेंट सीट की मैट्रिक्स निकलेगी, कौन कौन से डिपार्टमेंट में कौन कौन सी सीट खाली है। फिर एक इंटरनल स्लाइडिंग होगी कि जो ऊपर की ब्रांचेज हैं, ऊपर की मतलब जैसे कंप्यूटर ब्रांच की बहुत ज्यादा कंप्यूटर ब्रांच है, सॉफ्टवेयर है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, मैकेनिकल है, कोर सिविल ब्रांच है, थोड़ी डिमांड ज्यादा है बच्चों की नजर में, तो वो उस ब्रांच में शिफ्ट कर जाएंगे। और जो बाकी बची हुई ब्रांचेज होंगी, अब जो सीटें खाली होंगी वो डिप्लोमा वालों को दी जाएंगी। यानी आपकी डिप्लोमा की जो सीट मैट्रिक्स है वो डिपेंड कर रही है बीटेक के फर्स्ट ईयर वाले बच्चों पे। तो उनका पहले सेशन खत्म होगा, उसके बाद यानी मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म जुलाई लास्ट में या अगस्त के फर्स्ट वीक में निकलेंगे। हो सकता है इसके बाद निकले, अगर इससे पहले निकल जाएंगे तो सबसे पहले बताने वाले हम होंगे भाई। तो मैं आपको ये बोलना चाह रहा हूं, जो नहीं जुड़े अभी तक इस चैनल पे, टेलीग्राम इन जीसीसी जुड़ जाओ। जो नहीं जुड़े इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, या हमारी ऐप जिन्होंने अभी तक इंस्टॉल नहीं करी, या अगर आपको इससे रिलेटेड स्टडी मटेरियल चाहिए या कोचिंग चाहिए तो भैया यहां पे आप जाके वो सारी चीजें ले सकते हैं। Thank you so much listening my voice, love you all, God bless you all. अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन ना तो एनएसयूटी की एडमिशन की है। सर क्या एनएसयूटी लेगा क्या, आपने बोला था। अरे भाई लेगा तो सबसे पहले हम बताएंगे। अभी तक कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी है एनएसयूटी ने भी, कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी है डीटीयू ने भी। रीजन बता रहा हूं, उनका फर्स्ट ईयर ही लेट चल रहा है कोविड की वजह से। जो 2021 में एडमिशन हुए थे फर्स्ट ईयर के, वो लेट हुए थे, इस वजह से ये प्रोसेस जो है वो लेट हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि एआईसीटी की तरह टॉप मतलब 10 सीटें निकलेंगी निकलेंगी, ऐसा नहीं है। तो ये बात मेरी, मेरे को लगता है मैंने क्लियर कर दी होगी, और टाइम मैंने ज्यादा ले लिया उसके लिए क्षमा मांगता हूं, 7 मिनट ले लिए। Okay, thank you so much listening my voice, love you all. जाते जाते इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर ना हो, हम चले नेक रास्ते पे हंसते, भूल कर भी कोई भूल ना हो, भूल कर भी कोई।